नमस्ते दोस्तों, Kavita Kitchen Recipes में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके साथ आलू लच्छा नमकीन की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इस लच्छा नमकीन को आप किसी भी व्रत में बनाकर खा सकते हैं और साथ ही बच्चों के लिए भी बनाकर स्टोर करके रख सकते हैं। बहुत ही टेस्टी, हेल्दी, कुरकुरी आलू लच्छा नमकीन जो है घर पर बनकर तैयार हो जाते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर सबसे पहले दो कच्चे आलू लिए हैं। तो मैंने यहाँ पर ये मीडियम साइज़ के कच्चे आलू लिए हैं और आलू को मैंने धोकर इसके छिलकों को निकाल कर इसे पानी में डाल के रखा है। अब हम क्या करेंगे, इस आलू को इस तरह के ग्रेटर से ग्रेट करेंगे, यानी कि इसके लच्छे बनाकर तैयार करेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर ये बड़े वाले ग्रेटर का इस्तेमाल किया है। तो ध्यान रखें, जब भी आप इस तरह का लच्छा नमकीन बनाएं तो इस तरह के बड़े वाले ग्रेटर का ही इस्तेमाल करें। ऐसा करने से लच्छे जो है बहुत ही अच्छे से बन के तैयार हो जाते हैं। तो देखिए इस तरह से हम आलू को सीधा पकड़कर इसके लच्छे बनाएंगे और देखिए लच्छे यहाँ पर बहुत ही बढ़िया बन रहे हैं। अब हम क्या करेंगे, इस दोनों आलू को सेम प्रोसेस से अच्छे से ग्रेट करके तैयार करेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पर दोनों आलू के अच्छे से लच्छे बनाकर तैयार कर लिए। अब हम क्या करेंगे, इन लच्छों को पानी में डालेंगे और लगभग दो से तीन बार इसे धोकर अच्छे से वॉश करेंगे। आलू में बहुत सारा स्टार्च होता है और इसे निकालना ज़रूरी है, इसलिए हम इसे लगभग तीन से चार बार पानी में डाल के अच्छे से धोकर साफ करेंगे। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से सभी लच्छों को हमने पानी में डाल दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसमें जितना भी सफ़ेद पानी निकलता है वो निकालने की कोशिश करेंगे। तो देखिए लगभग तीन से चार बार मैंने इसे अच्छे से धोकर साफ कर लिया है और आप देख सकते हैं आलू में बिल्कुल भी सफ़ेद पानी नहीं है। तो अब हम क्या करेंगे, इसे एक छलनी पे निकालेंगे। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से सभी लच्छों को हम छलनी में निकालेंगे ताकि इसमें जो भी एक्स्ट्रा पानी होगा वो निकल जाएगा। इसके बाद हम इसे लगभग दो मिनट के लिए ऐसे ही छलनी पे छोड़ देंगे। और अब हम इन लच्छों को किसी भी किचन टॉवेल या कपड़े के ऊपर डाल के लगभग पंद्रह से बीस मिनट के लिए पंखे के नीचे सुखाएंगे ताकि इसमें जो भी गीलापन होगा वो सूख जाएगा, यानी कि निकल जाएगा। तो देखिए इस तरह से फैलाते हुए हम इसे कपड़े पर डालेंगे और पंद्रह से बीस मिनट के लिए अच्छे से सुखाकर तैयार करेंगे। तो देखिए यहाँ पर सभी लच्छा नमकीन जो है बहुत ही अच्छे से सूख गए और आप देख सकते हैं मैंने इसे लगभग पंद्रह से बीस मिनट के लिए पंखे के नीचे सुखाकर तैयार कर लिया है। तो अब हम चलते हैं इसे फ्राई करने के प्रोसेस में। तो इसके लिए गैस ऑन करके कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। जैसे ही तेल यहाँ पर अच्छे से गर्म हो जाएगा हम इसमें सभी लच्छों को डालकर अच्छे से फ्राई करेंगे। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से सभी लच्छों को हम तेल में डालेंगे और गैस की फ्लेम को हमेशा हाई रखेंगे। ध्यान रखें इस तरह का लच्छा नमकीन बनाते समय गैस की फ्लेम को हमेशा हाई रखना है, लो फ्लेम पे इसे बिल्कुल भी फ्राई ना करें। ऐसा करने से हमारा लच्छा नमकीन जो है बहुत ही क्रिस्पी और कुरकुरा बन के तैयार होता है। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से पलटते हुए हम लगभग मीडियम फ्लेम पे सात से आठ मिनट के लिए इसे फ्राई करेंगे।
जैसे जैसे laccha namkeen फ्राई होना शुरू हो जाएगा, वैसे ही इसके ऊपर जो भी थोड़ा बहुत बबल्स है वो कम होता जाएगा। तो देखिए लगभग सात से आठ मिनट के हो चुके हैं और आप देख सकते हैं aloo lachha namkeen यहाँ पर बहुत ही अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब हम इसे निकाल लेंगे। तो देखिए बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी laccha namkeen जो है बन के तैयार हो चुका है। जैसे जैसे ये laccha namkeen ठंडा हो जाएगा वैसे ही और भी ये क्रिस्पी हो जाएगा। और आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया laccha namkeen जो है यहाँ पर बन के तैयार हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, आधा कप मूंगफली लेंगे और मूंगफली को तेल में अच्छे से फ्राई करेंगे। यानी कि जब तक मूंगफली जो है अच्छे से क्रिस्पी ना हो तब तक हम इसे फ्राई करेंगे। तो देखिए मूंगफली जो है यहाँ पर अच्छे से फ्राई हो चुकी है। तो अब हम इसे निकालेंगे और इसके बाद इस laccha namkeen में डालेंगे। इसके साथ ही मैंने यहाँ पर लगभग दो हरी मिर्च को इस तरह से लंबे साइज़ में कट कर लिया था, इसे भी फ्राई करके डालेंगे। तो देखिए हरी मिर्च भी यहाँ पर अच्छे से फ्राई हो चुकी है, इसे भी डालेंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पर आधा चम्मच पीसी हुई चीनी ली है, इसे भी डालेंगे। साथ ही इसमें आधा चम्मच नमक डालेंगे। मिक्स करेंगे इसे अच्छे से। मैंने यहाँ पर इस laccha namkeen में मसालों का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं किया है। आप चाहे तो चाट मसाले या लाल मिर्च पाउडर वगैरह भी इसमें डाल सकते हैं, इससे और भी चटपटा बनके तैयार हो जाता है। तो देखिए यहाँ पर इस तरह से सभी laccha namkeen को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है और laccha namkeen यहाँ पर बनके तैयार हो चुका है। आप इस laccha namkeen को बनाकर स्टोर करके भी रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता। जब मन चाहे आप इसे व्रत के लिए भी निकाल कर खा सकते हैं। काफ़ी टेस्टी, हेल्दी और कम समय में बनने वाली रेसिपी है। आप इस laccha namkeen की रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। यदि आपको रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।